Good morning to all students. आज हम चैप्टर नंबर ट्वेल्व पढ़ेंगे, पेज नंबर 52, जिसका नाम है Anmol Vachan. ये चैप्टर हमने पहले भी पढ़ा था, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है एक राजा की और उसके सामने एक मूर्तिकार आया था उसकी। और इस स्टोरी में बहुत सी अच्छी अच्छी बातें हैं जिन्हें हम पढ़ेंगे। और इस चैप्टर के ये हमारे शब्दार्थ हैं जो न्यू वर्ड्स आए हैं, आकार, आकृति, विद्वान, ज्ञान से परिपूर्ण, सलाख, कोई पतली लंबी वस्तु, बिरले, विचित्र,
मैंने सरदार से गया।
सर्वोत्तम, श्रेष्ठ, अमल, व्यवहार में लाना। तो ये हमारे शब्द के पाठ के शब्दार्थ हैं। चैप्टर नंबर ट्वेल्व, Anmol Vachan, यानी बहुत ही अच्छे वचन, बहुत ही अच्छी सीख हमें इस पाठ से मिलेगी। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर। बहुत समय पहले की बात है, विजयनगर राज्य में राजा कृष्णदेव राय राज्य करते थे। बहुत लंबे समय की बात है, बहुत सदियां बीत गई, बरसों बीत गए। उस समय विजयनगर राज्य में राजा कृष्णदेव जो राजा थे वहां पर राज्य करते थे। कृष्णदेव नाम के राजा राज्य करते थे। एक दिन राजा कृष्णदेव राय के दरबार में एक मूर्तिकार आया। जो राजा जहां उनका दरबार था उस दरबार में उनके पास में एक मूर्तिकार आया, मूर्ति बनाने वाला। मूर्तिकार किसको कहते हैं? मूर्ति बनाने वाला। उसने एक जैसी तीन मूर्तियां राजा के सामने रखकर विनय पूर्वक पूछा। जो मूर्तिकार था वो तीन एक जैसी मूर्तियां लेकर आया और उसने राजा के समक्ष रख दिया या राजा के सामने रख दी उन मूर्तियों को, एक जैसी थी, और उनसे विनय पूर्वक यानी विनम्रता से, प्यार से पूछा। क्या पूछा देखते हैं। राजन, मैं अपनी इन मूर्तियों का मूल्य आपसे जानना चाहता हूँ। भले ही रूप, रंग और आकार में ये एक जैसी हैं, परंतु मूल्य भिन्न भिन्न है। मैंने सुना है कि आपके दरबार में तेनालीराम जैसे गुणों से परिपूर्ण विद्वान हैं। कृपया उनसे कुछ मूर्तियों का कृपया उनसे इन मूर्तियों का मूल्यांकन करवा दे। तो उस मूर्तिकार ने बहुत ही विनम्रता से, प्यार से राजा को कहा कि हे राजन, मुझे ये जो मेरी तीन मूर्तियाँ हैं, इनका मूल्य पूछना है, इनकी कीमत पूछनी है, जबकि ये दिखने में सेम है, पर इन तीनों का मूल्य, जो इनकी कीमत है, इनकी रेट है, सबकी अलग अलग है। मैंने सुना है कि आपके दरबार में जो आपके समीपी हैं, जो तेनाली रामा, वो बहुत ही प्रसिद्ध हैं और बहुत ही विद्वान पुरुष हैं। विद्वान यानी यहाँ पे क्या बताया है, ज्ञान से परिपूर्ण, यानी उस, उनको बहुत ज्ञान है, हर तरह से उनको ज्ञान प्राप्त है। तो तेनाली रामा जो हैं उनको बहुत ज्ञान प्राप्त है, विद्वान है, तो उनसे मुझे इन मूर्तियों की कीमत पता करवा दीजिए। दरबार में उपस्थित सभासद मूर्तियों को देखने परखने में लगे। जो दरबार में और भी सभा में लोग बैठे थे, उस दरबार में राजा और उसके अलावा दरबार में तो बहुत से लोग रहते हैं, मंत्री है, उपमंत्री है, सेनापति है, बहुत से लोग रहते हैं, वो सभी उन मूर्तियों को देखने परखने लगे। सभी को वे मूर्तियाँ एक ही जैसी लगी। सभी लोगों ने यही बताया कि ये तो सेम है, फिर इनकी कीमत अलग-अलग कैसे हो सकती है। राजा ने, राजा के पूछने पर उन्होंने कहा कि मैं कहा कि इनमें, इनके मूल्य में कोई अंतर नहीं होना चाहिए। जब राजा ने उनको पूछा, जितने भी लोग बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा कि ये जो मूर्तियाँ हैं इनमें कोई भी फर्क नहीं होना चाहिए, सबकी रेट एक जैसी होनी चाहिए, सबका मूल्य एक समान होना चाहिए। तभी मूर्तिकार ने तुरंत कहा, जो मूर्ति बनाकर लेकर आया था मूर्तिकार, उसने तुरंत कहा कि सभासदों, यदि तीनों के मूल्य में अंतर नहीं होता तो मैं यहाँ क्यों आता। जैसे ही उन सभासदों ने कहा कि ये तो तीनों सेम ही मूर्तियाँ हैं और इनमें कोई फर्क नहीं है और तीनों की रेट एक जैसी होनी चाहिए, तीनों का मूल्य एक जैसा होना चाहिए, तभी तुरंत मूर्तिकार ने कहा कि सभासदों, उन सभी को कहा जिन्होंने ये जवाब दिया कि अगर इनकी कीमत एक जैसी होती या मूर्तियाँ एक समान होती तो मैं यहाँ पे इसकी कीमत लेने के लिए, कीमत पूछने के लिए क्यों आता। कृपया ध्यान से देखे परखे। मूर्तिकार ने कहा कि कृपया ध्यान से देखो इन मूर्तियों को और परख कर मुझे जवाब दो। वे वे सब फिर से मूर्तियाँ, मूर्तियों का निरीक्षण करने लगे। वो वापस से मूर्तियों को देखने लगे कि इसमें क्या ऐसी चीज है तीनों में, पर उनको समझ में नहीं आया।
इस बार राजा ने तीनों मूर्तियों का वज़न करवाया। फिर जब राजा को भी समझ में नहीं आया तो राजा ने तीनों मूर्तियों का वज़न करवाया, वेट करवाया कि ये कितने कितने वज़न की है। क्या पता वज़न से पता चल जाए कि इनके रेट में फ़र्क है, इनकी कीमत में फ़र्क है। किंतु उनका वज़न एक सा था। उनका जो वज़न था, वेट था उन मूर्तियों का, तीनों का एक समान ही था। जैसा कि आप इस फ़ोटो में देख सकते हैं, राजा बैठा हुआ है राजगद्दी पे और ये मूर्तिकार के हाथ में मूर्तियाँ हैं, दो मूर्तियाँ साइड में रखी हैं, एक मूर्ति उसके हाथ में है। सभा में सन्नाटा छा गया। सन्नाटा यानी शांति, बिल्कुल किसी ने चूं की भी आवाज़ नहीं करी। सब सोच में पड़ गए कि दिखने में भी ये सेम है और और ये एकदम शांत है। सभा में सन्नाटा छा गया। जो सभा थी, जो दरबार था, उसमें बहुत ही शांति छा गई। सब यही सोचने लग गए कि क्या बात हो गई, हमें पता क्यों नहीं चल रहा है इन तीनों मूर्तियों का। इन तीनों का वज़न भी एक जैसा है और फिर भी मूर्तिकार यही कह रहा है कि तीनों का मूल्य अलग अलग है। तेनाली रामा पास ही खड़ा सब कुछ चुपचाप देख रहा था। जो तेनाली रामा थे वो पास ही खड़े थे सभी के और चुपचाप सबकी बातें सुन रहे थे और उनको देख रहे थे। उसने सोचा कि इन मूर्तियों में अवश्य कोई गहरा रहस्य छिपा है। तेनाली रामा जो थे उन्होंने आइडिया लगाया, उन्होंने सोचा कि इन मूर्तियों में ज़रूर कोई ना कोई रहस्य है, यानी कोई राज है। राजा कृष्णदेव राय तेनालीराम की मुख मुद्रा देखकर बोले, जो राजा कृष्णदेव राय थे उन्होंने तेनाली रामा की मुख मुद्रा यानी मुख पे जो किसी बात का जो छवि आती है, मुख की छवि को देखकर, कि उनका फेस देखकर फिर वो बोले, रामा अब तुम ही इस समस्या का समाधान करो। जो राजा कृष्णदेव थे उन्होंने तेनाली रामा का चेहरा देखकर उनको ही कहा कि अब रामा तुम ही इस समस्या का, ये जो परेशानी आई है, इसका समाधान तुम ही।